हाई फ्रेंड्स अगर आप हमारे वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारा चानल सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाएं राम रहीम डाइद इन रोथ अजेल विदिन टू देज वाट इस वाट इस वाट राम रहीम को जेल में बंद हुए अभी दो दिन भी नहीं हुए और उसकी मौत हो गई आखेर ऐसा क्या हुआ इन दो दिन में जिसने राम रहीम की जान ले ली वाए राम रहीम डाइड वू किल गर मीट राम रहीम इंजेल यह कुछ सवाल है जिसने जेल प्रशासन की नीग दे उड़ा दी हैं क्या राम रहीम की तबियत खराब हुई जिसकी वजह से उसकी अचानक डेथ हो गई या फिर उसे कोई हांट टाक आया आखर राम रहीम की मौत का सच क्या है तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आखर हुआ क्या है आचलि हुआ यूँ कि आज सुबह जब जेल कर्मियों ने गमी राम रहीम को उठाने को कोशिश की तो वो उठा नहीं चेल के रूज के मुताबिक हर कैदी को तैसमय पर सुबह उठकर अपने सारे काम निप्टा कर जेल की तरफ से दिये गए काम को करना होता है जिसके एवज में हर कैदी को कुछ रुपए भी दिये जाते हैं आब राम रहीम तो एशो आराम की जिन्दगी से सीधे जेल पहुँच गया तो यह उसके लिए कोई शोक से काम नहीं था इसलिए जैसा कि आपको मालूम ही है कि जब उससे सजा सुनाई गई थी तो तब भी वह जमीन पर बैट कर रोपड़ा था जेल कर्मियों को काफी मश्रकत से उसे वहां से उठाकर जेल की सलाखों के पीछे पहुँचाया गया था आज सुबह भी राम रहीम ने कुछ ऐसी ही नोटंग की यानी ड्रामा करने की सोची इस उमीद से कि शायद वह किसी तरहें जेल से चुट जाएगा तो आज सुबह जब जेल की कर्मियों ने उसे काफी देर उठाने की कोशिश की तो वह उठा ही नहीं उन्होंने राम रहीम को उठाने को कोशिश जारी रखी लेकिन उसने उठना तो दूर की बात राम रहीम अपनी जगह से हिला डुला भी नहीं यह देखकर ड्यूटी पर तैनाप जेल कर्मियों को कुछ शक हुआ उन्होंने उसके चाती के पास जाकर उसकी हाट बीट यानी दिल की धड़कन सुनने की कोशिश की लेकिन जब पास जाने पर भी राम रहीम के दिल की धड़कन नहीं सुनाई दी तो जेल कर्मियों के पसी में छूट गए यह सोच कर कहीं राम रहीम को कुछ हो तो नहीं गया जल्दी मामले की जानकारी बड़े ओफिसर्स तक पहुंचाई गई रू तक जेल के सीनिय ओफिसर्स ने जेल के डॉक्टर को बुलवाया और राम रहीम का मेडिकल चेक अप करने को कहा जब तक जेल के डॉक्टर्स राम रहीम का मेडिकल चेक अप करते रहे तब तक भी राम रहीम जियोकतियों अपनी जगे पर पड़ा रहा सभी जेल कर्मियों की जान में जान आई जब डॉक्टर्स ने बताया की राम रहीम जिन्दा है और बिल्कुल ठीक शाक है डॉक्टर्स के मुताबिक, राम रहीम जान बूज कर अपनी सांस रोक कर यह साबित करने को कोशिश कर रहा था कि जैसे उसके साथ कोई बड़ी अन्होनी हो गई है या आनी की एक बार फिर से राम रहीम नौटंकी करने की कोशिश कर रहा था हाला कि पिछले एक दिन से उसने जेल में कुछ ज्यादा खाया पिया नहीं था जिसकी वजह से उसके शरीर में कुछ कमजोरी आ गई थी और राम रहीम का बलड प्रेशा भी थोड़ा लो हो गया था बस नहीं चीजों का फाइदा उठाते हुए राम रहीम ने कुछ देर अपनी सांस को भी रोक कर यह जाहिर करने की कोशिश की जेल में उसकी तबियत काफी बिगड रही है और इस उमीद से की शायद उसे छोड़ दिया जाएगा या फिर उसके लिए कुछ और सुविधाएं दी जाएंगी इस पूरे नाटक को अंजाम दिया रोल तक के सुनारिया जेल के डॉक्टर्स द्वारा राम रहीम के मेडिकल चेक अप की फॉर्मालिटी पूरी होने के बाद उसे जेल अड्मिनिस्ट्रेशन की तरफ से जोरता डाट लगाई गई और राम रहीम को वार्निंग दी गई कि अगर उसने दुबारा से ऐसा कोई ड्रामा किया या फिर जेल के नियमों को तोदा तो उसकी सजा और बढ़ा दी जाएगी तो देखा आपने राम रहीम की कोई मौत नहीं हुई है और वह भला चंगा है बस अपनी नौटंकी से सबका ध्यान अपनी और आकरशित करने को कोशिश कर रहा है कि कहीं से उसे कोई राहत मिल जाए रोतर जेल के ओफिसर्स ने अपनी रिपोर्ट में यह लिखकर इस मामले को क्लोस कर दिया कि राम रहीम इस नौट पटी हाज ओनली बीन डूइंग डूइंग ड्रामा तो एसकेप दर इंप्रिजिनमेंट माइंड दन यूज रूम की रिपोर्ट उमीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर करें और हाप सबसे जरूरी बात हमारे यूट्यूब चानल को सबस्क्राइब करना ना भूलें